बाबुजी जेव क्या नाम है अपका गौतम बड़क्तिया बाबुजी क्या करते हैं बैंक से रिटार हूं पहले इन सब इनके लिए जोड़ दर ताली बजाईए आपके घर के आपके परिवार के तमाम सारे लोगों के लिए शुप कामनाएं देता हूं सवाल पूछना चाह अब देखिये सवाल आया वूला राहू गौंदी जब My जाते हैं और जब जनुव पहनते हैं और जब चुन पहनते तो आप को ब्री और वह शब्द तो मैंने नहीं बोलता तो परिषानी होती है क्यों परिशानी होती है मैं आपके पास भी आऊंगा जी मेरा कहना है कि पाजी सवाल है क्या कुई हाँ हर पाजी कॉंग्रेस ही हलफ नामे में आपको तो मैंने पहचान लिया है सजग रहिए का पीछे वाले से यही नईया डूब होते हैं सारी जिस जिस के पीछे अगर आदमी सही नहीं हुआ तो वही नईया डूब होया है उसने जी जनाब आप मंदिर जाने की बात कर रहे हैं कॉंग्रेस ने तो हलफ नामा दिया है कि राम एक कपोल कल्पित हैं वो अस्तितु में नहीं है जो राम के अस्तितु को नहीं मानते हों मंदिर जाके क्या करेंगे इसका जवाब दे कॉंग्रेस इनको आके बताया होगा सर एक बात बोलू मैं आपको मैं कॉंग्रेस से हूँ और मैं रोज मंदिर जाता हूँ डेली इसमें कोई शक नहीं समझें आप बात को तो फिर क्या हम कॉंग्रेस हैं तो हिंदू नहीं है क्या हम हिंदू हैं और इनसे अच्छे हिंदू है ये इनोंने जो कहा आपने सुना ही होगा अब आपका जवाब क्या है मैं जानना चाहतू हूँ पहले आप फिर ये अभी वो जनेव पहनना सीख रहा है उनको ये पता नहीं कि जनेव राइट से पहनी जाती है नहीं जाती है मंदिर तो सब जाते हैं और भारत मता की हम ने ये आप से कहते हैं कि आपको भारत मता की जय का मतलब नहीं पता बताना चाहते हैं जोड़ें आगे बढ़ें हम केवल एक सब कहना चाहूंगा मैंने पहले ही कहा कि अभी अभी भारती जंदा पार्टी से निकले हैं पर है तो जूट ले ना अभी अभी निकले हैं अभी अभी बाहर आए जी बाबुजी क्या हुआ कांग्रेश का उपलब दी है जो बता रहा हूं साब में मेरे चार साल से खेट पढ़ते मंतरी वहां से फोन करते हैं ना पुलिस वाला आते हैं और ना खेट पढ़ें मतलब क्या नहीं समझा उस पे जाने ही न देता है खेट पे वह तो खेट आपका होगा मेरा खेट है और मे हिंदोस्तान के तीन चौता ही जो लडाई है वो खेट और मकानों को लेकर है और वो इतनी बड़ी समस्या है और कोट के मुकद में इसी से भरे पड़े मैं पांच साल बादा हूँगा मैं बादा करके जा रहा हूँ आपसे एक बार मैंने पूछ लिया उसके बाद नहीं आ चुनाओ और इमांदारी के साथ और पुर्चोर आवास के साथ चुनाओ लड़िये जी बाबुजी नमस्ते बहुत से अब किसी बता हूँ अभी मैं समय से मूल बूल समचना की बाद चल रही थी उस क्या नाम है आपका जगदीश मौड जगदीश मौड जगदीश जी कित बाद से तो के ते कांग्रेस का है इसलिए गली अभी तक बढ़ी है वह पूछे ना वह जो प्रिशर पार सदूगों के दिया मिल जाकि वह पूछे ना प्रिशर कूकर वालों से पर जाइस से पूछिए और यह इशारा मालुम किस ने किया कि इन से ना पूछिए इन से सारा गेर-गेर के आपी को यह भजा रहे हैं सारे लोग कोई संकट नहीं है हम साई है और समझे आप सुवरेज अवशकता है पूरे देस की और कोईभी काम होता है तो उस काम में थोड़ा समय लगता है और समय के अनुसार सब साई होता है आज हमने करो कम से कम पचीश प्राइवेट नोक्री या कोट में बहुत अच्छी बात है तो चुनाओ कब लड़ना चाहती है वीडियो बनाओ पहले पहले वीडियो बनाओ मुझे नहीं मालूम आप चुनाओं लड़ना चाहती है टिकेट कैसे port काश करें कि काहाँ तक पहुंचेंगी पहुंच पाएंगी या नहीं पहुंच पाएंगी दिपर अब भाए मुश्किला काम है वी दिए आ तो गई है भी जब वीडियो बना लो चलो बोलिये और आज अगर मैं चुनाओ लड़ू ना लड़ू उसे कोई परक नहीं पड़ता लेकिन हम जो चंद्रबान जी के साथ लगें हमें प्रेशर कुकर के साथ हम उन्हें जिता कहीं मानें क्या नामें भीया शानू पांडे ये फोटो किसकी ये मेरी बहन है बड़ी बहन हुआ ये इसका दोहजार अठार जुलाई 2019 को एक्सिरेंट हो गया था बहुत दुख़ा दे और उसके बाद से अभी तक कोमा में है चार साल से और इनकी क्या हुआ बिटा चार साल से जसा आपने अभी बोला कि न्याय नहीं दे रही है न्याय पाली कल मतलब सच्छी कोई न्याय नहीं दे रही है चार साल से ये केस जब की सब के सामने है मैंने लाइए मैंने कहा था ये हाथी के दांथ है अब आया असल दांथ यही मेरा शो है जनाब आली बाकी सब अक्वास सब कूडा करकत है असल मुद्दाब आया बोलो तीन साल पहले तीन महिला प्रोफेसर्स का एक्सिडेंट हुआ था एक्रोपॉलिस कॉलेज से इल्लों शाम को साढ़े पांट वेजे के करीबन वापस आ रही थी इल्लों का एक्सिडेंट हुआ जिसमें दो लोगों की स्पॉर्ट पे देथ हो गई यह इंदौर की गटना ह लेकिन अगर सरकारी करमचारी अपना काम धंक से नि करें यह घर से बड़ें में ऑ tort साण चार साल से न्याले के चक्कर लगा रहे हैं न्याय के लिए चक्कर लगा रहे हैं देखे बाबुजी अगर ज्यादा हो गई है तो घुम कि आईए घर से नहीं तो चुप चाप करे living गार साठे चार साल उए को मा में है बड़ी बेहन ना तो पुलिस ने ढंग से तो बाबा बोले कि जा करके अब और कोई चारा निवचा सर फाइनेंशली हम लोग तूट चुके हैं पच्चासी लाग रुपए लगा है जिसमें 36 लाग रुपा को बिल मैंने कोर्ट में लगाया हुआ है वो बिल तक उल्लोंग रिलीस करने के लिए तैयार नहीं है हमारे प कि उम्हें चुनाओं में कारिकरता भी बहुत व्यस्तों होंगे लेकिन हुजूर आली कि साड़े चार साल से जो कोमा में पड़ा हो और बड़ी बहन 86 लाग रुपे बताते हैं कि बिल बन चुका है 36 लाग रुपे का बिल तो हमने कोर्ट में लगाया सर जो बिल जैसे कहां से न्याले कहां से पुलिस कहां से विवस्ता वक्ट छोड़ अज़े ब्रेक का ब्रेक के बाद बिल लटूगा आप यहीं मौजूद रहे करना प्रेक को भाप यहीं मौजब झाल शाइस